हेलो गाइज, बेलकम बैक टू निव वीडियो, अगर आपने इगनू में निव एडमिशन लिया है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि एडमिशन के बाद आगे का क्या प्रोसेस है, उसमें आप को एडमिशन के बाद क्या करना पड़ता है, बुक्स वगएरा, और लाइन क्लासे वगएरा, सारी जानकारी के लिए इस वीडियो को सुरू चैनल तक जरूर देखें, और चैनल में अगर पहली बार हैं तो चैनल को लाइक और सस्क्राइब जरूर करें, सबसे पहले इस प इस फोर्म को हमें अपने पास एक रखना पड़ता है, जिससे हम आगे जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, यानि इसके बाद जो कंडिशन है, अगर हम एडमिशन के लिए पता करना है कि एडमिशन हमारा कंफर्म हुआ है या नहीं हुआ है, उसके लिए हमें क्या करना पड़ इसके बाद ये बार कोड क्लिक करके इसमें लोगिन में क्लिक करना है, लोगिन में क्लिक करने के वे एक ऐसा इंटरफ्रेस हमारे सामने ओपन हो जाएगा, ओपन होने के बाद यहां से हमें इन्रोडमेंट नमबर मिल जाएगा, इन्रोडमेंट नमबर के साथ-साथ हम यहा से डाउनवोड करने बात यहाँ पे पासवर्ड के लिए पासवर्ड इसका इंरोड्मेंट नमबर होगा बाद यहाँ पे सकाइन करके आपकी सारी डिटेल अपनी ले सकते हैं और इस इंट आउट निकालने के बाद लेमिनेट करा लेना है क्योंकि यही सुरू से एंड तक चलेगा और इसमें सारी डिटेल होती हैं एड्रस नेम औगारा सारी डिटेल इसमें होती हैं तो यानि अब इसके बाद हम चलते हैं यानि एडिमिशन के आगे की प्रोसेस के वारे में आपको बताते हैं इसमें तो यहां से इंडर में नंबर जो मिल जाता सबसे महत्रपूंड चीज होता क्योंकि इंडर में नंबर से ही आगे की सारी कानी होती है कि रिजर्ट अपडेट वगरा और अगर हम यह जो सब्जेक्ट कोर्स कोड हैं अगर इनको हमें देख लेना प सबजेक्ट कोड़ा है तो हम यहां से चेक कर सकते हैं एडिच्ण स्टेटême में जैसे आपने जन्वजरी सब्जेक्ट उप्जेक्ट वहां से अप देख सकते हैं कि क्या सब्जेक्ट हमारे है आपने यहां पर जो सब्जेक्ट चूल्च means कि यह या फिर इसमें कोई डिफ्रेंस है अगर आपको डिफ्रेंस लगता है या कोई चीज आपको इसमें गलत दिखती है admision status में तो आपको रिजनल सेंटर जाना पड़ेगा रिजनल सेंटर जाने के बाद वहां से आप अपना चेंज करा सकते हैं सब्जेक्ट कोड को अपने हिसाब से चेंज करा सकते हैं और यहां पर आप साइन अप कर सकते हैं यूजर नेम पासवर्ड के द्वारा आप यहां पर साइन यानि अपना यूजर नेम और जो भी पास्वर्ड है उस पास्वर्ड को डालेंगे डालने के बात अब हम आ गए ड्रक्ट एड्मिशन के पोर्टल में अगर हमें फिर से यहां पर रेजिटेशन लोगिन करना पड़ेगा लोगिन करने के बात एक ऐसा इंटरफेस हमारे सामन ओपन हो जाया गयानि एड्मिशन का इसमें सारा डिटेल हुआ है कि आपका इसमें एड्रेस वगारा सब है इस एड्रेस में वुक्स वगारा जाती है तो यानि यहां से आप यहां से आप चक कर सकते हैं अपने एड्मिशन के स्टेटस के वारे में इसमें सारे डिटेल है क कि आपने कब admission कराया था कितना duration के लिए है तो upload clear scan copy तो यहनि आप यहां से और आपके पास एक ऐसा message भी जाएगा कि आपका your admission July 2020 confirm तो यहाँ mail भी आएगी कि दियर राजेंड वी हैपी इन फॉर्म यू यू आपका admission confirm हो गया है और इसके recording सारी detail आपको आएगी इन्रोल्मेंट नंबर आएगा में इन्रोल्मेंट नंबर होता है इस्टेडी सेंटर आपको दे दिया जाएगा और एड्रस वगयरा और course code सारी जानकारी आपको यहाँ पे मिलेगी यानि आपको यहाँ पे यहाँ पे your admission के बारे में जानकारी यहाँ से दे सकते हैं यह आपके admission confirm हो गया है एक ऐसा आपके पास message आता है और और मेल भी आपको इगनू की तरफ से आती है अब इसके बाद आपको अगर ऐसा मैसे आ जाए तो आप माल लिजिए कि हमारा admission यहाँ पे confirm हो चुका है इंविश्टी में और confirm हो गया है और आगे अपनी study वगयरा बिल्कुल start कर सकते हैं तो यहाँ से आपको यह चीजे confirm हो जाती है इसके बाद you will be introduction meeting यानि introduction meeting होगी जिसमें सारे student को इस meeting में आना important है यानि study center और आपके जो regional center है वो आपके लेंगे यह meeting को तो आपको इसको ले सकते हैं meeting attend कर सकते हैं यानि assignment से related सारी चीज़े बताएंगे exam से related और classes से related इस meeting में discussion होगा इस meeting में आप सारे student इसको ले सकते हैं और but attend meeting not compulsory यानि यह जो meeting है यह बहुत compulsory नहीं है कि इसको लेना ही लेना आप इसको ignore भी कर सकते हैं आप इडिमिशन लेते हैं इडिमिशन लेने बात आप से question पूसा जाता है कि आप digitally आप books लेना चाहते हैं या printed books लेना चाहते हैं जिसमें से आपको दो option होते हैं पहला option है कि आनि study material आपको digitally मिलेंगे जिसमें आपको जो admission आप कराएंगे उसमें 15% का आपको discount मिलेगा यान जो भी मतलब admission की फीच होगी उसमें से 15% की आपको छूट मिलेगी यानि study material status यहां से आप चेक कर सकते हैं directly की और दूसरी बात यहां से आप involvement नंबर समिट कर सकते हैं समिट करने के बाद ऐसी detail आपके सामने open हो जाएगी यानि deliver हुआ है आपका study material नहीं हुआ है और यहां स सारी आप कुछ यह दिख जाएंगी सारे course name है यह medium है बार कोड है यानि expected date देट लिखी है 17 April 21 और 24 April 21 तो यहां में date है इस date में आपके घर आ जाएगी और दूसरा option है for receiving the study material in printed form यानि अगर आपको printed form में लेना है तो आप printed form में भी क्लिक करके आप अपना study material कलेक्ट कर सकते हैं अगर आपको किसी भी subject का आपको assignment download करना है या आपको उसका question paper download करना है या पर उस book से इसमें से कोई साभी course code आपको click कर लेना है ले लेना है जैसे BEGE यहां पर आपको B E B H I C 101 क्लिक करने के बाद यहां से हम अपना इसकी book download कर सकते हैं यानि आपको B H I C यहां से और इसके बाद collection community की इसके बाद यहां से हम अपनी book download कर सकते हैं यानि PDF form में यहां से हम digitally mode पे book ले सकते हैं यानि digitally mode से यहां से download करने के बाद हम PDF में shape कर लेंगे shape करने के बाद हम यहां से directly बढ़ सकते हैं study कर सकते हैं अगर यहां से हम अपना assignment भी download कर सकते हैं इस यहां से जो भी course code है उस course code से जो assignment है assignment download करके हम अपने assignment भी submit कर सकते हैं download कर सकते हैं इस website से यहां से assignment download कर सकते हैं जैसे ma history ma bsc ba bcom सारे assignment इसी website में आपको मिल जाएंगे आपको और कहीं जाने की जरूत नहीं है यहीं पे time to time चीजे अपडेट कर दी जाती हैं जैसे session है 2021 session है जैसे यह किसी subject का हमने open कि assignment जुलाई 2020 जन्वरी 21 सब्सक्राइब के लिए है हिंदी भासा का है यहने bsde 182 का assignment है यहां से assignment download करके हम assignment complete कर सकते हैं अपना assignment बना सकते हैं इस portal से हम अपने assignment download कर सकते हैं जैसे है mca का है अब हम यहां पर बात करेंगे assignment submission की last date के बारे में और हमें assignment कब जमा करना है क्या है यहां पर detail में बात करेंगे यानि आप अपना assignment by hand online mode पे या by courier अपने assignment अपने regional center में जमा कर सकते हैं और उसकी update आपको time to time regional center या study center की website पे notification मिलती रहेगी या आपको online mode पे जमा करना है या by courier जमा करना है या फिर आपको जो है by hand जमा करना है यसे नॉर्मली जून term and examination जो है आपको 31 मार्स तक सम्मिट किया जाता है यानि जो हमारा exam होता जून मा जून का उसके जो की assignment submit किये जाते हैं 31 मार्स तक सम्मिट किये जाते हैं जो हमारे December session के exam होते हैं उनके जो assignment है 30 सेतंबर तक normally submit किये जाते हैं डेट ये change भी हो सकती है अगर आपको assignment में बनाने में कोई दिक्कत आती है तो आप हमारे नीचे description box में एक वीडियो है आप उसको देख सकते हैं आप assignment बना सकते हैं जैसे है when will the exam यानि exam हमारे कब होते हैं कब conduct होते हैं क्या है यानि जो bachelor degree master degree के जो भी student हैं जैसे January 21 के जो student हैं उनके जो exam होते हैं December 2021 में exam होते हैं जैसे BTS हो गया BAG हो गया BSCG हो गया BSWG हो गया BCOMMG हो गया BA HIS History जैसे MHM Hindi MEG English history, MSO sociology, MEG economics इन सारे प्रोग्राम के जो exam है यानि December 21 में यानि December session में conduct किये जाते हैं जन्वरी session के December session में conduct किये जाते हैं यानि जो R diploma and PG जो diploma करते हैं student वो जैसे January session के जो भी है तो उनके आपके दिसंबर में exam होते हैं जैसे for example PGDRD ये सारे student जैसे all student have taken admission यानि September based यानि semester based program certified यानि प्रोग्राम यानि उसके six months में exam होते हैं जन्वरी session के जून में होते हैं जैसे BCA, MCA, CLIS, CIB, CTS, ETC examination form यानि examination form कब हमें submit करना है यानि जो हमारे exam होते हैं जून में उनके जो exam form है हमें मार्च में submit करना पड़ता है जो हमारे exam दिसंबर में होते हैं उनके सिप्तंबर महीने में exam nation form हमें submit करना पड़ता है और exam fees पर subject 150 रुपीज लगती है यानि एक subject की 150 रुपए कि क्वार्णिंग पैसा हमें submit करना पड़ता है अब इसमें अगर हम exam में फैल हो जाते हैं तो उसके लिए क्या condition है इनके सेशन में जब भी exam होता है यह जून के बाद अगर दिसंबर जून में फैल हो गए तो आपको उसी code का आप दिसंबर में exam दे सकते हैं और आगर सब्सक्राणूल, आगर सकते हैं आगर अगर सेकंड इयर सेटियर में, तो आप रिजिस्टेशन प्रिजिस्टेशन करा सकते हैं , आप अगर सम्सक्राणूल, आप्स्ट ककॉएन की यहाद आप will be automatically be permitted during the course of अगर आपके exam हुई हैं जाये नहीं हुई हैं तो आपको second year में कर दिया जाएगा, आपको registration अगर आप करवाते हैं, तो आपको second year exam में आपको conduct करना पड़ेगा, याँ सिकंड्री फर्स्ट एर के भी आप exam second year में दे सकते हैं, जैसे आपने registration आपने करा लिया है, तो आप 6 मन्त के बाद अगर आप semester based पे हैं तो आप 6 महीने के बाद अपने exam को दे सकते हैं कोई भी semester का और आप इप यू हैब टेकन admission early based program जैसे January session का है जैसे BAG, BASE, BCOM, BMOS, ETC यानि जो second year के student है तो अपने second year को में अपना registration कराएंगे तभी final year में जा पाएंगे यानि without registration के next year में आप promote नहीं होंगे आपको registration कराना compulsory है जैसे आपको BCA और MCA की जितने भी student है उनको भी कराना पड़ेगा इगनू में online class के लिए आपके gmail id पे और mobile number पे रजिस्टर mobile number पे अपडेर दे दी जाती है और ये सारे चीजे एक ही वीडियो में बता पाना थोड़ा मुश्किल है तो अगर आपको ये information अच्छी लगी हो तो चैनल को like और subscribe करें और ये वीडियो दोस्तों के साथ share करें धन्यवाद